हेलो स्टुडेंट्स हाव अर्जू पिटा मैं आपकी इंग्लिश टीचर हुशा मैं तोड़े वी आर गोईंग तो स्टार्ट आवर चैप्टर नंबर फोर दा मॉडल मिलिनेरी रिटन बाइ ओस्कार वाइल्ड आफ प्लस वन क्लास पिटा यह जो चैप्टर है न यह चैप् अच्छे आज पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं वह मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और जित्ती वी मेरी वीडियो हैं वह बेटा हमारी प्लेलिस्ट में और उसके जो पीडियाफ है हमारी वेबसाइट में वहां से आप देख सकते हैं ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इसकी छोटे सी स्टोरी बिल्कुल सिंपल एक में बताऊंगी कि इसमें है क्या बेटा इसमें फाइव लोग है जो कि इस सारी स्टोरी उनके एड़गेड घुमती है ठीक है तो इस स्टोरी जो है वे रिटाइड करनल है और वो उसको पसंद तो बहुत करते हैं होई अर्ष्किन को पर वो उसके क्योंकि वो अभी बेकार है बेरज़गार है अनिपलाइड है तो वो उसकी शादी तब ही करना चाहते हैं अगर वो उसको उसके अपने कमाई हुए पैसे अगर उसके पास 10,000 प वेरी गुड लुकिंग है बेटा हर काम में वो परफेक्ट है पर एक पैसा कमाने में जब भी कई वीजनस उसने शुरू किये पर किसी में भी उसको सक्सेस हासिल नहीं होती तो वो जो है 2200 पांट जो है जो इसको हर साल उसके मासी की तरफ से मिलते हैं वो उससे अपना तो पैंटर नाम जो पैंटर है फरेंड है उसका नाम है बेटा एलन ट्रैवर जो की ग्रेट पैंटर है वो एक बुड़े व्यक्ति जो की एक बैगर की तरह दिखाई देता है उसकी पैंटिंग कर रहा है वो सारी कहानी जब अपने फ्रेंड को जाकर बताता है अपनी कि उसके वो एक लड़की से शादी करना चाहता है लेकिन उसके फादर ने ये शर्त रखी है कि तो वो सारी जो स्टोरी होती है वो जो बुड़ा व्यक्ति होता है जो बिखारी की दिखाई देता है वो सारी कहान सुन लेता है तो असल में जो बुड़ा व्यक्ति है वो मॉडल में लिना देगी ठीक है यानि कि एक क्रोड पती इनसान है जिसको की अपनी नई नई तस्वीरें बनाने का शौंक है तो इसलिए वो उसकी मदद करना चाहता है हुई अर्सकिन की तो उसको वो दस हजार पॉंड एक एज गिफ्ट मेरेश गिफ्ट के तौर पे उसको देता है तो उन दोनों की शादी हो जाती है तो यही स्टोरी है तो आज हम मेरे ख्याल में सब को यह समझ आ गई होगी तो अब मैं आपको इसके शौर्ट कोशन आसर कारवाइल्ड के द्वारा देखी गई है दूसरा है हुउ वाज हम कोई अर्षकिन कौन है ठीक है तो एक हैंसम जंग में जाशन है ऑप हैं Curry फोस्ट यह को सब्सक्राइब हम तार्ड है वो क्या है रिटार्ड कर्णल है ठीक है वाइवास हुई अनेबल तु मैरी इस बिलवड वे अपनी प्रेमिका से शादी क्यों नहीं कर सकते विकॉज यूंकि उसके पास पैसा नहीं ठीक है six question who helped you to realize his dream उसके डीम्स को कौन पूरा करने की में सहायता करता है उसका नाम है बेरन हस्बर जो की एक बैगर था ठीक है वो असल में क्या था एक बहु थीक अमीर इंसान करोड़ पती था seventh question who was Alan Trevor Alan Trevor कौन है he was an artist artist है लेकिन यह कौन है उसका friend भी है बटा हुई असकीन का whenever he wanted अब ही Alan Trevor को पसंद बहुत करता है और उसको कहता है कि जब भी उसका दिल करे वो मेरे पास मेरे studio में आ सकता है ठीक है क्यों ऐसा कहता है because he was wonderful good looking and very good at heart क्योंकि जो हुई है वेटा बहुत ही सुन्दर जंग नौजवान है और अपने दिल का बहुत ही अच्छा है ठीक है आगे ninth question who was Trevor's model अब Trevor का model कौन है वह किसका तस्वीर बना रहा है Baron Hasberg in disguise of a beggar Baron Hasberg है जो की जो की beggar की एक बिखारी की तस्वीर बना रहा है who was Baron Hasberg Baron Hasberg कौन है द रिचेस्ट मैन आफ जोरप जोरप का सबसी अमीर इनसान आगे 11th question what did he give to the beggar who was sitting in Trevor's studio अब कौन था what did he ने beggar जोस की ट्रेवर की स्टूडियो में बैठा हुआ तो इसको क्या दिया एक पांड एक पांड दिया था ठीक है आगे है next question what information did Trevor give about his model तो उसको क्या information मिलती है Trevor को अपने model के बारे में his model was not a beggar कि उसका जो model है वो beggar नहीं है who scolded he he को कौन जड़कियां देता है Laura Martin his beloved okay आगे next question why was he scolded it उसको क्यों जड़कियां दी गई for his extra vengeance यानि की फजूल खर्ची करने के लिए नेक्सक्यों 15 वो वाज्ड दा model मिल्री अफ बारे मौडल मिल्री कौन था बेरन हस्वर्ग ऑफ यॉर्प यॉर्प का एक करोड़ पती इनसान बेरन हस्वर्ग था था ठीक है आगे next question what did मिलिनरी सेंट हुई उसने हुई क्यों क्या भीजा था एक चेक फॉर टैन थाउजन पॉंड एक दस हजार पॉंड का एक चेक उसने उसको भीजा था ठीक है यह हमारे सिक्स्टीन कोश्चन कंप्लीट है मेरी ख्याल में सारी स्टोरी ही इन में आग़ी है ठीक है बिटा के साथ ठीक है तो जिसके कोश्चन नीचे भी दी गए है इसके से अगर आपको भूल जाते हैं तो यहां से आप देख सकते हैं तो इसका लारन लारा मार्टन के साथ वह शादी करना चाहता है लारा's father said that he must have must have 10,000 pounds इसमें क्या आना है बेटा 10,000 thousand pounds of his own to marry Laura यानि कि यह वाली चीजा आना है clear next आजाता है आपका who is friend Alan Trevor was a great क्या थे वो painter थे क्या थे painter इसमें यहां पर क्या आना है painter इसके बाद next question when he went to Trevor's studio he was painting a picture of a किसकी picture वो paint कर रहे थे एक बेगर की clear next question फिफ्ट ट्रेवर वास पेइंग दा बेगर कितना पैसा दिया था उसने very little दा मनी ठीक है आगे है when to beggar beggar के पास कौन जाता है Trevor and इसमें आना है who he went to beggar and gave him the only one pound he had उसके पास सिरफ एक pound था वो भी वो बिखारी को दे देता है seventh question है Trevor told the beggar all about Huey, Laura, Colonel and the ten thousand pounds अब कौन बताता है उसके बारे में Trevor बताता है ठीक है the beggar was in fact असल में जो बिखारी है वो क्या है Baron Husberg ठीक है richest man of Europe next question है Baron Husberg sent a picture of ten thousand pound as a as a क्या wedding gift to the Huey Erskine next question Baron Husberg was remarked as model millionaire by Trevor उसको एक क्रोड पती model का दर्जा दिया जाता है तो यह हमारा complete होता है next है हमारे true false हमने अब करने है true false में who are skin was a rich man यह ठीक है यह गलत है बिटा यह बिटा false है okay तो next है who wanted to marry Laura Martin for money money के लिए वो उससे शादी करना चाहता था no यह भी गलत है Laura's father hated Hughie वो उसे ग्रिना करते थे नफरत करते थे no यह भी गलत है वो तो उससे प्यार करते थे सिर्फ यह ही चाहते थे कि वो उसकी लड़की तब उससे शादी करें जब उसकी अपनी पैसे कमाई हुए दस अजार पॉंड उसके पास हो ठीक है फोर्थ लॉरा's father told Hughie that he must have 10,000 पॉंड to marry his daughter यह बिल्कुल ठीक है ठीक है इत वास पॉसिबल फॉर हुई तो collect 10,000 पॉंड उसके लिए पॉसिबल था no आगे फॉल्स है यह फार्मर की तस्वीर बना रहे थी बटा वो यह भी क्या है फॉल्स है फॉई helped a beggar फॉई ने बैगर की सहाइता की थी ट्यू की थी बिल्कुल ठीक है यह ठीक है फॉई रिचेस्ट परसन और यह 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 भी ठीक है फॉई refused to accept the money which baron hasberg had sent to him उसने उससे पैसे लेने से मना कर दिया जो कि उसने बैरन hasberg ने उसको भेजे थे यह है नाइन्थ कोश्चन यह फॉल्स है उसने तो accept कर लिये थे एट लास्ट फॉई अर्सकीन एंड लॉरा मार्टेन मेरेड हैपिली यह बिल्कुल ठीक है यह मेरे ख्याल में 10 के 10 सभी आपको समझ आ गए होंगे अब हमने इसका choose the correct करने बटा ठीक है तो इसमें correct option बतानी है आपने choose the correct option for each of the fallings सबसे पहले है हुई अर्सकीन वाजे क्या था बटा greedy man था, kind man था good looking था यह both b and c इसमें आना both b and c in kind भी था और good looking भी था यह बला नहीं आना पहले बला ठीक है who he wanted to marry Laura Martin who was the daughter of किसकी daughter थी वो बटा retired करनल की daughter थी ठीक है next है who is friend Trevor Vase उसका friend जो था वो क्या था painter था, drama artist था barber था या none of these इसमें क्या आना painter था सबसे पहले next है Alan Trevor Vase painting यह picture of वो किसकी picture जो paint कर रहा था वो poor farmer की old woman की old potter या old beggar old beggar यह सारे इसमें cross आने सिरफ old beggar जो है बिल्कुल ठीक है वो ही आना ठीक है तो who was the old beggar actually असल में जो old beggar जो था वो कौन था वो सबसे पहले richest man of यॉरप था यह वला था आना है बाकी सारे इसमें से कोई नहीं आने ठीक है whom डिड़ हुई गीव only one pound he had और हुई ने one pound किसको दिये थे जो उसके पास थे उसको दिये थे तू बैरन हसपर old beggar तू दर रिचेस्ट मैन अफ जोरफ all अफ दीस यह सारी qualities किसमें आती है all अफ दीस में ही आती है इसमें हमने all अफ दीस फिल करना है कि वो सबसे अमीर आदमी है यौरफ का लारा मारतिन ने लारा मारतिन स् फादर ने उसके बैरन हसपर्क ने या एलन ट्रेवर ने किसने बताया था एलन ट्रेवर ने बताया था ठीक है बटक आगे है इसका next question what was in fact what was in the letter given by an old gentleman to whoi कौन सी letter whoi को दी थी old gentleman ने wedding present gift from an old beggar a check for ten thousand pawn all of these इसमें भी क्या आना है all of these ये सारी चीजें ही उसने उसको दी थी ठीक है ये हमारी सारी stories में आ जाती है मेरे ख्याल में सब को समझ आ गई होगी तो अब आपने इसको अच्छी तरह से learn करना है ताहां कि आपके अच्छी से अच्छी माकसा हैं मेरे ख्याल में आपको मेरी वीडियो समझ आ गई होगी थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो गॉड़ ब्लेस्ट आप इसके शौर्ट कोस्टन आंसर और लॉंग कोस्टन आंसर हम बटा नेक्स्ट वीडियो में अप्लोड करेंगी थैंक यू बटा